हलो बच्चों आप लोग कैसे हो आसा करते हूँ आप लोग सभी अच्छी होंगे आज मैं आप लोग का क्लास 4 का सब्चेर हिंदिय सेकेंड लैंग्वेज मैं आप लोग का सारां स्टू भूक से आप लोग को एक पार्ट पढ़ने जा रहे हूं जो चैप्टर 5 से है और चैप्टर कर नाम है उपो पार्थ कानवी संभालने यहां कानवी किसे कहा गया है यह जो है एक टिकांगी है आपको एक महावारत को एक भाग से लिया गया है जिसमें स्रीकुष्ण ने अर्जून को समझाते हैं कि कुशुत्र में अप लोग धन के यूद में आप किस तरह से लड़ाई से वे पीछे नहीं हड सकते हैं चाहे सामने उनके अपने प्रियाजनी क्यों ना हो लेकिन वो पीछे नहीं हड सकते हैं तो इसमें गार्भी कहा गया है धनूस को जब पुष्ष्ड के मैदान में जब यूद प्राढ़म होने वाला होता है और अर्जुन अपरी प्रियाजनों को देखकर वो यूद के लिए तयार नहीं होता है वो करता है मैं अपनी ही बुरुजनों को मैं कैसे मार सकता मैं उनका कैसे रखपाद कर सकता हूँ तरी स्रीकिस ने उन्हें समझाते हैं कि धम के उध में अगर आपके सामने आपके अपनी जन्मी हो और वो अधम का साहथ देते हैं तो धम के रक्षा के लिए उध करना चरूरी होता है तो इस तरह से मैं इस महावात की इस एकांगी को म आपके सामने बताने जारी हूँ तो आपके पास इस में जो है ये जो है पाद ये उधो पाद गामी शम्हालों इससे लिखा गया है जेनके रचेता है अधा नाथ सल्मा तो आप लोग से में के पास किताब है आप लोग अपनी किताब से आप ये देख सकते हैं मैं आपको लाइन टू लाइन आपको पढ़के बता रही हूं और समझाती हूं आपको ध्यान से देखें। खुरुष्यत्र के मैदान में कौडवों और पांडवों की सेनाय युद के लिए आमने सामने खड़ी है। तो जैसे मैंने आपको कहा, कौडवों और पांडवों के सेनाय जब मैदान में खड़े थे, आमने सामने खड़ी थी है। पांडवों की सेना में अर्जुन भीम, द्रिष्ट केतु और अभिमेन्यू जैसे अनिक मारती थे। तो यह सबी जो थे अर्जुन भीम द्रिष्ट केतु अभिमेन्यू यह सबी पांडवों के शिना में थे। और कौडवों की सेना में भिष्ट पितामा, द्रोणाचार्य, कर्ण, अस्वत्हामा और ज्याजत आदी अनिक वीर है। विष्ट पितामा संक ध्रणी करते हैं और उसी के साथ अनिक संक ढोलता तरम्रिदंग बज उठते हैं। इद्यूस्टी ने अप्रा अनत विजय नामक संक बजाया। उधर अन्य महरतियों ने भी अलग-अलग संक बजाये। इनके गोश से अकास गुंज उठता है। उसी समय स्वेत अस्वों से युक्त एक रत में अरजुन आते दिखाई देते हैं। रत के साथी स्रीकिस्न है। अर्थाद इसमें जो कहा गया है जो कुरुषेतर के दृष्य है उसका बनन किया गया है जिसमें कौडव और मांडव पांडव कुरुषेतर के मैदान में युथ के लिए तैार थे। और पांडवकों के शेना में अरजुन भीष लिस्ट के तुए वबनन जैसे महानधी थ तो इस तरह से यूद कर प्रारम करने के पले विश्पितामा संख ध्वनी करते हैं अथा संख पजाते हैं और उधर इलुस्ट्री भी संख पजा जाते हैं इस तरह कि दोनों महारतियों ने भी अपना संख पजाय अथा यूद कर प्रारम कर दिया इसी बीच में सफिद घोड में गोड़ में अर्जुन आते वे दिखा देता है और जिसके सार्थी कौन है स्रीकिस्ट तो इसमें अर्जुन ने कहा है बंधु मेरे रत को दोनों सिनाओं के बीच में ले चलिए जिसमें देखनों कि मुझे किन किन से यूद करना है जब यूद के लिए संग ध्वनी होती है तो उसके पसाथ अर्जुन ने अपने सार्थी स्रीकिस्ट से कहते हैं कि मेरे रत को दोनों कुरकुरुशित्र के बीच में लेके जाए अधात जहां पर दोनों सेनाओं खड़े हैं उसके बीच में लेके जाए मैं देखना चाहते हूं कि यूद में कौन-कौन खड़े ह स्रीक्रिष्ण ने कहा जैसे तुम्हारी इच्छा रत को आगे बढ़कर हे पार्थ इस स्थान से तुम अपने पक्ष और विफष दोनों ही दलों के वीर को देख सकते हो स्रीक्रिष्ण रत को आगे खीसे वे कहते है ठी अपार्थ अपधैसा तुम्हारा इच्छा मैं रत को दोनों सेनाओं के बीच में लेके जा रहा हूं और फिर उन्होंने रत को आगे लेके गया और उस स्थान में ले गया जहां पर पक्ष और विफष दोनों ही दोलों के वी को अर्जुन सहाजी देख सकते थे फिर अर्जुन ने कहा सत्रु पश्ट की और देखकर अरे यह मैं क्या देख रहा हूं यहां तो गुरुद्वाणी पितामा फ्रीश और मामा शैले जिनकी गोद में मैं खेला हूं सभी विजय की इच्छा लेकर मरने मारने को खड़े हैं क तो वो अपने सामने अपने गुरुजुनों को देखकर वो स्थील हो जाता है और वो कहता है कि क्या मुझे गुरुद्वाणी पितामा फिश्मा और मामा शैले जिनकी गोदों में गोद में खेला हूं मैं उनसे मैं यूद कैसे कर सकता हूं क्या मैं उन्हें अपने तीरों से क्या मैं उनको छलिक कर सकता हूँ का इस यूद विजय के लिए मुझे अपने भुरुजनों और सम्वधियों को मारना होगा। श्रीकिस नहीं समझाते हैं वे अर्जुन को कहते हैं प्रिया अर्जुन ये यूद तुम अपने इच्छा से नहीं लड़ रहे हो। दियुधन उसके सातियों ने यूद करने के लिए तुम्हे वादि किया है। इस प्रकार के धर्म यूद में किसी प्रकार का मुझ करना चानी होता। अर्जुन को कि तुम अपने इच्छा से यूद नहीं कर रहे हो। तुम्हें दियुधन और उसके सातियों ने यूद करने के लिए वादि किया है। और इस प्रकार के धर्म यूद में मुझ करना चानी है। अथात धम की रक्षा करने के लिए अगर तुम्हारे सामने अगर तुम्हारे स्वजन और प्रियजन भी खड़े हो तो तुम्हें इसके लिए डड़न नहीं चाहिए और नहीं तुम्हें इसके लिए पीछे हड़ना चाहिए। धम के रक्षा के लिए तुम्हारे सामने च अर्जुन पुरी तरह से तुटते हुए यादवेंद्र यानि स्रीकिष्ण से कहता है मैं ये दिल नहीं कर सकता क्योंकि मेरे सामने मेरे समुदाइं सभी स्वाजन समुदाइं हैं अथात उरके सभी समधी खड़े हैं और मेरा अंग सिथिल हुए जा रहा है मैं करने में यू नहीं कर सकता है कि मुझे विजय नहीं चाहिए मुझे राज्य नहीं चाहिए इन स्वाजनों को मारकर में तीनों लोगों का राज्य वी नहीं चाहता है वो स्रीकिष्ण से कहता है कि मुझे नहीं विजय चाहिए और नहीं राज्य चाहिए चाहे मुझे तीनों लोगों का राजे भी मिल चाहे लेकिन मुझे अपने प्रियाजनों का रख्त वहा कर उन्हें मार कर इस तरह की विजय नहीं चाहिए स्रिकिस्टि उसे समझाते वे कहते हैं वीर अर्जुन तुम आज कैसी कायरो की से बात कर रहे हो स्रिकिस्टि उसे समझाते वे कहते हैं कि हे वीर अर्जुन तुम आज ऐसे डर्पो को कुछ जैसे कैसे बात कह रहे हो यूद स्तल में आके तुम आज्यान जैसी बाते नहीं कर सकते क्योंकि तुम्हारे हिर्दय में चाहिए कितने भी दुरवलता हो तुम्हें कितना भी कस्ठ हो तुम्हें अपनी संकाओं को दूर करके अपनी एकों को त्याग करके यूद करना चाहिए क्योंकि धर्म के यूद के लिए धर्म की रक्षा के लिए तुम्हें इसके पीछे नहीं हड़ना चाहिए चाहिए तुम्हारे सामने तुम्हारे संबंदी और गुरुजनी क्यों ना अर्जुन कहते हैं भगवन मुझे यूद के लिए विवस ना करें मैं आचारे दोन और पितामा विश्म के सरीर को अपने वानुत के से किस पकार बेद सकूँगा अपने ही समयंदियों पर किस प्रकासस उठा सकूँगा अर्जुन कहता है कि भगवन मुझे यूद करने के लिए अथात हो चाहता है कि स्रीकिस ने उसे यूद करने के लिए विवस ना करें आचारे दोन आचारे और पितामा विश्म के जिसके गोद में वो इतने लीनों से खेला है तो वो कैसे उसके उनको अपने बानों से चलनी क कर सकता है इसलिए उसके हाथ काप रहे हैं और वो अपने सास्त्र उठा नहीं सकता है श्रीकिस ने यह वेधर्म नहीं है अर्जुन जो अधर्म पर चलते हैं अथवा अधर्मियों का साथ देते हैं उनका विनाश करना ही वेधर्म है जो छत्र यह नहीं करता उसके सर्वत्र निनन्दा होती है। आने वाले संतती कहेगी कि अरजुन कायर था। उसने पाप को बढ़ावा दिया। अथा सिरकेश में कहते हैं कि अगर कोई वीर अधर्म का साथ देता हो तो वो वीर नहीं है। जो अधर्म पर चलते हैं, जो अधर्मियों का साथ है। उनका विनाश होना नहीं आवश्यक है। चाहे तुम्हारी वहाँ पे गुरुजन और संबन्दी क्यों नहीं हो। अगर वो अधर्म का साथ देते हो, तो उनका विनाश करने में कोई पाप नहीं है। अगर छत्रियों का ये धर्म होता है कि अगर वो अधर्म का नास्नाकड़ी तो उसकी अर्जुन फिर अपनी जिगाशों का बढ़ाते वे कहते हैं कि यदि मैं हार गया तो क्या होगा भगवर याई स्रितुस कहते हैं इसके बात वाला अध्याय मैं आपको नेज़ रास्ने पढ़ाऊंगी आज मैं आपको जीवन मुल्ल के बारे में बताती हूँ जीवन मुल्ल में इसमें द्याया है यूद का विरोध जिसमें कि आर्जुन अपने स्वजनों को देखकर अपने गुरुजनों को देखकर वो यूद का विरोध करता है धाम यूद के पक्ष में अथात जिसमें शीके सर्जुन को समझाते हैं कि सहे आपके यूद के छेत्र म कोई भी हो चाहे आपकी प्रेजन के मसंबदी क्यों खड़े हो धम रूद में सभी कुछ पक्ष में होता है करते हैं बहुत हारजीत के परे जो भी आपको करते हैं अपने राजी के पती वो हारजीत से परे होता है यह आपके जीवन होले है और मैं आपको इस चाहिए जब भी होगे पाठ के या फिक कविता के खेट में अब कोई घानी भी जब पढ़ते हो अगर आपको पढ़ने में दिकत आती होता है उसे अंडर्लाइन करके उसके साइड में या फिक हिंदी कॉपी में आपको इसका मीनी लिख लिया किजे तो फिया आपको पाठ में का आर्थ पितामा दादा विजय जीत बाध्या मजबूर मुख लगाओ श्रीक्रेश्म विनास बरबादी श्वजन अपने लोग स्थिर धीले असमत काम ना कर पाना काय तर्पो अज्यान ना जानना दुर्पत्ता कमजोरी त्यागना छोड़ना वीवस बाटे भी लिख सकते हैं या फिर मजबूरी मजबूरी या फिर मजबूरी लिख सकते हैं तो यह आपको मीनी है इस तरह से आपको अपने कॉपी में या फिर भूप में भी लिख सकते हैं पार्ट में भी आपको कोई सब्द ऐसा लगे जो आपको लगेगा कि आपको नहीं आता है तो आप जैसे यहां पे दिया हुआ है आपका त्यागना का छोड़ना और फिर त्याग का भी छोड़ना होता है तो इस तरह से आपको सब्दों का मीनी लिख सकते हैं तो आज के लिए मैं आपका यहीं पर समापती हूँ मैं आपका अपना क्लास इसके बाद बना में जो बाकी का अपका पार्ट का बाकी है अंस मैं आपको पढ़ाऊंगी धन्यवाद आपका बना में